तो आज मैं क्रैब लेकर आई हूँ। तो आज मैं क्रैब का कुछ करने वाली हूँ। आज मैं क्रैब को मराठी स्टाइल में बनाने वाली हूँ, क्रैब मसाला। तो क्रैब को केकड़ा और मराठी में खेकड़ा बोलते हैं। तो देखिए इसको उन्होंने ही कट करके अच्छे से साफ़ करके फिर मैं घर ला के धो ली। अब इसको मैं नींबू और हल्दी डाल के मिक्स करके कुछ टाइम के लिए रख दूँगी। वैसे मैं भी ये फ़र्स्ट टाइम ट्राई करूँगी। तो देखिए ये हो चुका है, मैं इसको रख दूँगी कम से कम दस मिनट के लिए। एक मसाला रेडी करना है जिसमें धनिया, जीरा, मिर्च और ये सूखा नारियल, एक प्याज, टमाटर, अदरक और लहसुन, ये सबको पीस लेना है। तो पहले ये मैं पीस लूँगी धनिया, जीरा, लहसुन, मिर्च। देखिए ये ऐसा हुआ, अब मैं इसमें थोड़ा पानी डाल के पीसूँगी। अब इसमें टमाटर और ये प्याज ऐड करके पीस लूँगी। तो मसाला रेडी है। मैं इसको कुकर में कुक करने वाली हूँ। तो अब मैं कुकर में ले ली हूँ चार चम्मच तेल। अब इसमें सूखा मसाला मैं डाल रही हूँ, तेज़पत्ता, लौंग और इलायची और दालचीनी। अब मसाले को ऐड कर दूँगी। मसाले को अच्छे तरीके से पका लेना है। इसमें डाल रही हूँ नमक, हल्दी और मिर्च पाउडर डाल दी। अब इसमें डाल रही हूँ गरम मसाला। अब इसको पका लेना अच्छे से। तो मसाला पक चुका है। अब मैं डाल दूँगी इसमें केकड़ा। इसको अच्छे से भूनना है। देखिए थोड़ा सा पानी डाल के मैं अच्छे से इसमें इसको पका लूँगी मसाले में। तो ये पक चुका है मसाले में अच्छे तरीके से। अब इसमें मैं ग्रेवी के लिए पानी ऐड कर रही हूँ। पानी गरम <clears throat> गरम पानी ही ऐड कीजिए। अब इसमें एक हरा मिर्च डाल दूँगी, इससे फ्लेवर अच्छा आता है। और सीटी बंद करके मैं इसमें कम से कम तीन सीटी आने दूँगी। तो देखिए ये हो चुका है और ये बहुत ही यम्मी बना था। मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया बट बहुत ही यम्मी लगा। तो आप लोग भी ट्राई कीजिए एक बार, ये बहुत ही टेस्टी लगता है।